Hello, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब और स्वागत है आपका कर्ली टैरो ट्रिपल फोर के कॉ पिक अ कार्ड रीडिंग में। First of all happy Diwali in advance. जो भी इस रीडिंग को देख रहे हैं आपको दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। चाहे दिवाली अभी आने वाली हो या दिवाली के दिन देख रहे हो या दिवाली के बाद, बट वो जो फीलिंग होती है, वो विशेज़ हैं, वो हमेशा ही टाइमलेस रहेंगी, राइट। तो आज की रीडिंग कुछ ऐसी है, दिवाली दीपों वाला दिन, राइट। तो दीप मतलब जगमगाहट, लाइट, ब्राइटनेस, और जैसे दिए ब्राइटनेस लेके आए थे उस अमावस की रात को, वैसे ही सिमिलरली आपके लाइफ में कौन सा दिया जगमगाएगा और आपके लाइफ के किस एरिया में वो ब्राइटनेस लेके आएगा, कैसे लेके आएगा, किन ब्लेसिंग्स के साथ आएगा, किस तरह से सब होगा, वो हम जानेंगे आज के पिक अ कार्ड रीडिंग से। तो हमेशा की तरह थ्री पाइल्स यहाँ आपके सामने हैं चूज़ करने के लिए। पाइल नंबर वन है ये मिट्टी का दिया, पाइल टू है पर्पल दिया और पाइल थ्री है डिज़ाइनर ये मिट्टी वाला दिया जिसमें गोल्डन डॉट्स हैं। तो जो भी दिया आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है आप उसे अपनी पाइल सेलेक्ट कर लीजिए। If you have selected your pile, हम पाइल वन के साथ चलेंगे। टू एंड थ्री के टाइम स्टैम्प्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। So see you there.
Hi guys, जिन्होंने भी फर्स्ट दिया यहाँ चूज़ किया है, अगर बात करें आपकी लाइफ में फर्स्ट क्या बहुत बड़ी जगह पे लाइट और रोशनी पड़ने वाली है, वो है जी आपकी लव लाइफ में। लव लाइफ में प्यार आ रहा है, नज़दीकियाँ बढ़ रही हैं, खुद से खुशी हो रही है, खुद से प्यार कर रहे हो, दुनिया से प्यार कर रहे हो, और कोई बहुत स्पेशल वन भी लोगों की लाइफ में आ सकता है, खासकर सिंगल लोगों की लाइफ में। यहाँ पे मुझे दिख रहा है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो एक बैड पास्ट से निकल के आ रहे हैं, एक बहुत ही बुरा टाइम देखा है उन्होंने अपनी लव लाइफ में। ज़रूरी नहीं है कि आपकी कोई रोमांटिक रिलेशन एस्पेक्ट से ये हो सकता है, आप ये भी ये हो सकता है कि कुछ लोगों के दोस्त दो, दो, मतलब वो क्या कहते हैं, दोगले निकले, कुछ लोगों के फैमिली वाले थे उनका असली रंग दिख गए, या इनफैक्ट आपके रोमांटिक पार्टनर भी जिसके बारे में आप सोचते थे कि आप इनके साथ फ्यूचर कंटिन्यू करोगे, सब you know आगे लाइफ देखोगे, उनका कोई चेहरा दिखा है। मतलब आपको फाइनली एक लाइट आपकी तरफ आई है जहाँ पे आपको सच्चाइयाँ दिखी हैं लोगों की, और अगर अभी तक नहीं दिखी है तो आपको सच्चाइयाँ दिखेंगी, और डरना मत, क्योंकि जब ये सच्चाइयाँ दिखेंगी उसके बाद एक नया चैप्टर लाइफ में शुरू होगा, और जब ये नया चैप्टर आपकी लाइफ में शुरू होगा तो ये डोर टू रोमांस खुलेगा जहाँ पे सच्चा प्यार आपके लिए है।
वो लोग आपके लिए हैं जो आपके लिए जिएंगे मरेंगे, वो लोग आपके लिए हैं जो आपकी अच्छाई सोचेंगे, वो लोग आपके लिए हैं जो आपको दिल से जेन्युइनली प्यार करेंगे, ना कि सिर्फ ढोंग और दिखावे के सहारे आपको झूठे दिलासे देंगे कि how much they mean to you, because they will actually show you that how much valuable person you are to them. और इससे आपके अंदर बहुत कॉन्फिडेंस आएगा क्योंकि स्ट्रेंथ का कार्ड आ रखा है। आप में एक जज्बा आएगा, आप में एक हिम्मत आएगी कल को आप इमोशनली किसके साथ अवेलेबल हो, किसके साथ नहीं हो, किसको इमोशनली कितना तवज्जो देना है, ये आपको भली भांति से अच्छी तरह से समझ आने लग जाएगा। नॉट ओनली that, स्कंद का कार्ड यहाँ पे आपको ब्लेसिंग्स के रूप में ये दे रहा है कि जब इतना हम फेस कर लेंगे ना कि हमें एक पता लग जाएगा, क्लियर लाइन ड्रॉ करनी आ जाएगी who is fake with us, who is genuine with, genuine with us, और उस हिसाब से हम we are dealing with the different things and different stuff. तो होगा ये कि आप में वो एक understanding of smart and logical politics आ जाएगी कि किसके साथ किस तरह से बात करनी है। साथ ही साथ में लीडरशिप क्वालिटीज़ बहुत आ जाएंगी क्योंकि आप में वो ग्लो अप आया है, वो कॉन्फिडेंस आया है इमोशंस को लेकर, क्योंकि आज तक आप जहाँ भी जंग हारते थे इमोशंस की जंग हारते थे, क्योंकि आप इतने प्यारे इमोशनल पर्सन हैं। But now that game is changing, क्योंकि आप इमोशनली कितना किसके साथ कैसे रहना है उस चीज़ पे भी काबू कर रहे हो। और यही आपकी एक छोटी सी कमज़ोरी थी। Once you are finally overcoming this thing as well, तो अब आपको कोई नहीं रोक सकता गाइज। नाउ बस अब आप ही आप हो। और यही आपके लिए कार्ड्स में आ रहा है कि नई रोशनी पड़ रही है आपकी लव लाइफ में। एक तो सेल्फ लव भी बहुत बढ़ रहा है और एक्चुअली जेन्युइनली भी लव रिलेशनशिप्स बहुत स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं। जो लोग ऑलरेडी कमिटेड हैं, अगर प्रॉब्लम आ रही थी रिलेशनशिप सिचुएशंस में कुछ, उनकी भी यहाँ पे इम्प्रूवमेंट होती हुई रिलेशंस में नज़र आ रही है। और कुछ लोग जो यहाँ टॉक्सिक रिलेशंस में थे या बहुत देर से किसी रिलेशनशिप के पीछे, किसी सिचुएशन के पीछे रो रहे थे, फाइनली उस चीज़ से आगे मूव ऑन कर रहे हैं। जैसे ही मूव ऑन कर रहे हैं, बस आपके लिए द्वार खुल रहे हैं प्यार के, सत्कार के, ठीक है। सो यस, पाइल नंबर वन, ये है आपकी रीडिंग। मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ब्राउन कलर का या ऑरेंज कलर का हार्ट मुझे ड्रॉप करना, ताकि I can manifest this beautiful thing for you. Till then take care, happy Diwali and next pick a card reading के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। Bye bye. Hello pile number two, जिन्होंने भी सेकंड पर्पल कलर का दिया चूज़ किया है, बात करें अगर आप लोगों की लाइफ में किस चीज़ पे रोशनी पड़ रही है तो आध्यात्मिकता पे आपके यहाँ रोशनी पड़ती हुई नज़र आ रही है, सोल ग्रोथ होती हुई नज़र आ रही है, सोल मिशन, सोल पर्पस आप लोगों को अपना पता चल रहा है। यूनिवर्स से बहुत अच्छे से कनेक्ट हो रहे हो, डिवाइन से बहुत अच्छे से कनेक्ट हो रहे हो। और जब कोई पर्सन यूनिवर्स से कनेक्ट होता है, डिवाइन से कनेक्ट होता है, तो वो एक्चुअली अपनी लाइफ से कनेक्ट होता है, because they finally come to know कि उनका क्या पर्पस है और वो उस अकॉर्डिंगली ही आगे अपनी लाइफ में मूव करते हैं। क्योंकि वो होता है ना जैसे गूगल मैप्स, आपको पता ही नहीं था पहले रास्ता क्या है, अब आपको गूगल मैप्स मिल गया और अब आप अपने डेस्टिनेशन पर आराम से पहुँच जाएंगे। तो इस तरह से रोशनी पड़ रही है, टेम्पल पाथ क्लियर हो रहा है, आपको अपना स्पिरिचुअलिटी, अपना लाइफ पर्पस की क्लैरिटी आती हुई नज़र आ रही है, उस पर रोशनी हुई पड़ती हुई यहाँ पे दिख रही है। और ये होगा इस तरह से आपको कोई ना कोई सफ़र यहाँ करना पड़ेगा, इंग्लिश वाला नहीं, हिंदी वाला सफ़र। आप कोई जर्नी पे जा रहे हैं, ये मेंटल जर्नी भी हो सकती है या फिज़िकल जर्नी भी होती है, जहाँ पे एक शिफ्ट हो रहा है, बहुत लोगों का रीलोकेशन हो रहा है, बहुत लोग कुछ ट्रैवल करते हुए यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। और ये जो भी ट्रैवल वो कर रहे हैं, ये उनको एक ऐसी जगह पे लेके जा रहा है जहाँ बहुत सेटिस्फैक्शन है, जहाँ बहुत ज़्यादा विक्ट्री है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा एक वो एक स्टेटस पे पहुँच रहे हैं। तो अभी करंटली आप उस जर्नी में हो सकते हो या आप कोई ऐसा जर्नी करोगे जो अल्टीमेटली आपको सक्सेस की तरफ लेके जाएगा। और ये सक्सेस, अ, सिर्फ हर तो मतलब म, अंदरूनी रूप से नहीं है, ये बाहरी रूप से भी, क्योंकि आपके फाइनेंसेस भी बहुत इम्प्रूव होने वाले हैं। एम्प्रेस एनर्जी का कार्ड आया है, मानो रचयिता, आप कुछ क्रिएट कर रहे हैं, आपकी you are in a journey to create something और you are going to create something after this journey. मतलब जर्नी क्रिएशन का कुछ आपस में तालमेल 101% है। और जब ये चीज़ हो रही है आपके फाइनेंसेस में भी बहुत इम्प्रूवमेंट हो रही है। यमा का कार्ड आपके लिए यहाँ पे आया है, जो कि साथ में ये भी एडवोकेट करता है कि आपकी डिसीजन मेकिंग पावर्स बहुत स्ट्रॉन्ग हो रही है, क्योंकि स्पिरिचुअलिटी से कनेक्ट हो रहे हो तो मोह माया को एंजॉय कर रहे हो, पर मोह माया में फंस नहीं रहे हो, ट्रैप नहीं हो रहे हो। तो एक बहुत ही प्यारा बैलेंस आपकी लाइफ में दिख रहा है। And let me tell you one thing, जब ये बैलेंस बनता है हर एस्पेक्ट से, जहाँ पे you are earning money but you are not greedy for the money, you win the most peaceful life you can ever imagine. क्योंकि आपको पता है कि ये पैसा मेरे साथ हमेशा तो रहेगा नहीं, ये आता जाता रहेगा, बट साथ ही साथ में आप अच्छा पैसा कमा भी रहे हो, आप अच्छी लाइफ भी जी रहे हो, तो अगर कभी कभार उसमें डिप भी आएगा तो आपको बॉदर नहीं करेगा। एंड डिप आएगा नहीं, मैं आपको जस्ट एग्जांपल दे रही हूँ कि मतलब मोह माया के बीच में रह के मोह माया में फंसोगे नहीं आप। And that is the best thing that you will be having in the coming future, जहाँ पे आपकी लाइफ में एक लाइट पड़ रहा है। बस स्पिरिचुअलिटी से आपको कनेक्ट होना है, उसके लिए चाहे आप मेडिटेट करिए, चाहे आप मंदिर मस्जिद गुरुद्वारा जाइए, चाहे आप पाँच मिनट आंखें बंद करके बैठिए, जैसे भी आपको लगता है आप स्पिरिचुअलिटी के साथ कनेक्ट हो रहे हो वैसा कुछ भी कर लीजिए, जाप माला कुछ भी कर लीजिए, बट उसको अपनी प्रैक्टिस में लाइए। एंड कोई जर्नी अगर आपकी तरफ आ रहा है, किसी तरीके का एक जर्नी है, चाहे वो एक शिफ्ट हो एक पर्सपेक्टिव को लेकर, चाहे वो शिफ्ट हो एक एक्चुअली कहीं ट्रैवल करने का या रीलोकेट करने का, तो उस अपॉर्चुनिटी को येस कहिएगा, क्योंकि उसके बाद आपकी लाइफ में आपको फाइनली एक बढ़ोतरी, सक्सेस दिखेगी, अंदरूनी रूप से भी और बाहरी तौर से भी। Okay, so yes, pile number two, ये है आपकी रीडिंग। नीचे कमेंट सेक्शन में पर्पल कलर का हार्ट इमोजी ड्रॉप करना ताकि I can manifest this for you. Till then take care. Next pick card reading के चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा एंड हैप्पी दिवाली।
हाय पाइल नंबर थ्री जिन्होंने भी लास्ट दिया चूज़ किया है, बात करें कि आपके लाइफ में किस तरफ रोशनी पड़ने वाली है, किस तरफ उजाला आ रहा है, तो वो है आपकी खुद के अंदर। कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, लाइफ में बहुत उथल पुथल है, तो स्टेबिलिटी आती हुई फाइनली आपकी लाइफ में नज़र आ रही है। स्टेबिलिटी आ रही है, किसी चीज़ को लेकर अनसर्टन थे, अनश्योर थे, तो सिक्योरिटी आ रही है उस चीज़ को लेकर, क्योंकि सेकंड चक्रा हमारे पास यहाँ पे है। तो आपका सेकंड चक्रा हाईली एक्टिवेटेड होने वाला है और जब सेकंड चक्रा एक्टिवेट होता है कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ता है, स्टेबिलिटी लाइफ में बहुत आती है, सिक्योर्ड बहुत आप फील करते हो, एंग्जाइटी लेवल्स बिल्कुल ड्रॉप हो जाते हैं, एंग्जाइटी वगैरह चली जाती है लाइफ से, और साथ ही साथ में बहुत ज़्यादा आप क्रिएटिव भी हो जाते हो। तो अगर कुछ लोग यहाँ पे बिजनेस प्लान करना चाह रहे हैं या कुछ नया स्टार्ट करना चाहते हैं, आर्ट्स में है, राइटिंग में है, म्यूज़िक में है, क्रिएटिव फील्ड में, बहुत ज़्यादा उनके पास आइडियाज़ आने वाले हैं। तो पेन और पेपर हमेशा तैयार रखिएगा, क्योंकि you will have a flood of thoughts coming in your mind, तो उसको फटाफट नोट डाउन करते रहिएगा। साथ ही साथ में अगर आ, मतलब अब आपके लिए ये भी आ रहा है कि ट्रांसफॉर्मेशनल जर्नी बहुत होने वाला है आपके लिए। ये जैसी लाइट आपकी लाइफ में पड़ेगा ना, आपके पास यहाँ डेथ का कार्ड है और डेथ का कार्ड है मतलब एक नया जन्म हो रहा है। ये लाइट पड़ती है आपकी लाइफ में, मतलब उन्नीस बीस का फ़र्क नहीं आ रहा है। It's not nineteen and twenty, it's nineteen and ninety one that is happening for you. Extreme transformation है, कंप्लीट ट्रांसफॉर्मेशन है, that is going to happen for your good. ये ट्रांसफॉर्मेशन एक तो आपके अंदर बहुत ज़्यादा धैर्य लेके आने वाली, बहुत ज़्यादा पीस लेके आने वाली है। सेकेंडली आपके फाइनेंसेस को भी ये बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करने वाली है। बैलेंस बहुत अच्छे से चीज़ों में मेंटेन करना आपको आ रहा है, किस चीज़ को कितना ध्यान देना है, किस चीज़ को कितना इग्नोर करना है, बहुत अच्छी वो अंडरस्टैंडिंग बन रही है। साथ ही साथ में प्योरिफिकेशन हो रही है, जो भी टॉक्सिक ट्रेट्स हैं खुद के अंदर या किसी के टॉक्सिक ट्रेट्स को आप झेल रहे थे, वो सब पीछे छूटते हुए नज़र आ रहे हैं। बहुत सारे लोगों के लिए भी चीज़ आ रही है, अनहेल्दी लाइफस्टाइल है, अनहेल्दी ईटिंग हैबिट्स है या अनहेल्दी अल्कोहलिक कंजम्पशन, कुछ भी ऐसे पैटर्न्स या ट्रेट्स हैं आपकी लाइफ में करंटली, वो भी धीरे धीरे पीछे छूटते हुए नज़र आ रहे हैं मुझे। लाइफ काफ़ी क्लियर, काफ़ी बैलेंस्ड और काफ़ी प्यूरिफाइड लग रही है। ऐसा लग रहा है ऐसे एक डिटॉक्स से निकल के आप जाने वाले हो। ये यहाँ पे मुझे बहुत स्ट्रांगली दिख रहा है। साथ ही साथ में ये भी दिख रहा है कि आपके जो डिसीजंस, डिसीजंस आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा आपको लेने पड़ेंगे आने वाले कुछ टाइम में, क्योंकि अब आपका टाइम आ रहा है कि आपको बहुत चीज़ें पिक एंड चूज़ करनी है, किस चीज़ को रखना है, किस चीज़ को नहीं रखना है। लेट मी टेल यू, जो पिक करोगे वो फॉरएवर के लिए रहेगा ऑलमोस्ट, और जो, जो लीव करोगे वो ऑलमोस्ट पूरी लाइफ से छूट जाएगा। So now the time is coming for you to pick and choose. And let me tell you one thing guys, आपके लिए सब कुछ अच्छा हो रहा है, आपके बैलेंस अच्छा बन रहा है, मेंटल पीस आपका बढ़ रहा है, आपके फाइनेंसेस अच्छे हो रहे हैं। सिर्फ ये पिक एंड चूज़ के टाइम पे इस चीज़ का ध्यान रखना है कि pick only those thing that promotes purification for you, that promotes detoxification for you.
सो अगर आप अभी आज के टाइम पे एक हेल्दी लाइफस्टाइल में अगर आप उतर गए तो फिर आप उतर गए, फिर I am not seeing you going back, I am seeing you finally have adapting a good lifestyle. अगर आपने कोई टॉक्सिक पैटर्न्स को, टॉक्सिक पार्टनर को या कोई टॉक्सिक फ्रेंड को पीछे छोड़ दिया तो वो लाइफ से बाहर ही निकल जाएगा। So choose your things wisely, okay. So yes, pile number 3, ये है आपकी रीडिंग। मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आप लोगों को जैसे येलो कलर का हार्ट इमोजी चाहिए ताकि I can manifest this thing for you. Till then take care and next pick a card reading के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। Happy Diwali guys.